तो नमस्कार दोस्तों, यस हाँ, पीछे जब हम जाकर के देखते हैं तो आ, हमारे जो पीछे की यादें हैं, एक्चुअली वो कभी किसी से बात करते हुए दोस्तों अगर हम पीछे की बातों का जिक्र करने लगते हैं अपने मिलने जुलने वाले तो कितना अच्छा लगता है। जैसे कि मैं अभी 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 फ़ोन पे बात कर रहा था तो वो पीछे की बातें याद आ गई कि कभी हमारे टाइम में तांगा होता था जिसमें घोड़ा जोड़ के चलाया जाता, उसके पहिए जो हैं वो बुग्गी कैसे नहीं होते थे, वो बिल्कुल लकड़ी के बने हुए होते थे, उसे तांगा बोलते थे। <laughs> अब वो देखने को भी नहीं मिलेंगे। जुगाड़ बनती थी एक, मतलब जो ट्रॉली वगैरह रख करके चलाई जाती थी, जुगाड़ बोलते थे उसे। बुग्गी, जुगाड़, बैलगाड़ी नहीं देखी होगी। तो ये सब उसी को लेकर के ये वीडियो। तो वो साठ की पार वाले जो लोग हैं, जिनकी उम्र साठ सत्तर अस्सी हो गई है, उनको उनका जो अनुभव है वो मैं इस वीडियो में लेकर के आया हूँ। मेरा मानना है कि दुनिया में जितना बलवा बदलाव हमारी पीढ़ी ने देखा है, मतलब वो पीढ़ी जो साठ सत्तर के आसपास की है, शायद उतना बदलाव हमारे बाद किसी भी पीढ़ी को शायद इतने बदलाव देखने को नहीं मिलेंगे। कितने बदलाव हुए हैं हमारे टाइम में वो आप देख सकते हैं। मैं एक एक कर करके आपके साथ शेयर करने वाला हूं। पहले तो आइए हम देखते हैं, हम वो आखिरी पीढ़ी हैं जिसने बैलगाड़ी से लेकर के सुपरसोनिक जेट देखे। बैलगाड़ी देखी जिसमें दो बैल जोड़े जाते थे, फिर भैंसा बुग्गी आई जिसमें एक भैंसा जोड़ा जाता था। हमने कोल्हू का कुलवाड़ा देखा है जिसमें एक बैल जोड़ करके तेल निकाला जाता था, है ना। हमने वो देखा है जो ईख से गन्ना गन्ने से मिठाई बनाई जाती थी, कोल्हू जिसे बोलते थे, वो भी देखा है। उसके बाद कलेसर भी देखा है जिसमें गन्ने को पेला जाता था। तो कोल्हू में बैल जोड़ करके गन्ने की पिलाई की जाती थी। इसका मतलब बैलगाड़ी से, अच्छा बैलगाड़ी से लेकर के आगे की बात करें तो हम जुगाड़ भी हमने देखी है, तांगा भी हमने देखा है, और बैलगाड़ी तो थी थी। तो ये सब शायद अगली पीढ़ियों को देखने को न मिले। बैरंग खत, बैरंग खत हम चिट्ठी, अंतर्देशीय लिफाफा, पोस्ट कार्ड, उसको बैरंग खत कहते थे। एक अंतर्देशीय लिफाफा आता था जो नीले रंग का होता था, ठीक है। और एक बैरंग खत यानी पोस्ट कार्ड भी होता है, एक बैरंग जिसमें एनवेलप के अंदर बंद करके भेजते थे, से लेकर के लाइव चैट तक देखा है, और वर्चुअल मीटिंग जैसे असंभव लगने वाली बातों को संभव होते हुए देखा है। ठीक है दोस्तों, आइए और क्या देखा है। हम वो पीढ़ी हैं हम वो पीढ़ी हैं जिन्होंने कई कई बार मिट्टी के घरों में बैठकर परियों राजाओं की कहानी सुनी और जमीन पर बैठकर खाना खाया, प्लेट में डाल करके चाय पी। चाय पीने में जो प्लेट में डाल करके चाय, आपको याद आ रहा होगा शायद एक पिक्चर, हाँ शायद क्या एक पिक्चर है जिसमें शोले पिक्चर है जिसमें अमिताभ एक प्याली में चाय डाल के सुड़ो सुड़ो करके पीते हैं, वो सब। हम वो लोग हैं जिन्होंने बचपन में मोहल्लों के मोहल्ले के मैदानों में अपने दोस्तों के साथ परंपरागत खेल गिल्ली डंडा, लुका छुपी या छुपा छुपी, खो खो, कबड्डी, कंचे जैसे खेल खेले हैं। हम आखिरी पीढ़ी के वो लोग हैं जिन्होंने चांदनी रात डिबली, डिबिया, मिट्टी के तेल की एक डिबिया बनाई जाती थी, मिट्टी का तेल करके उसमें बत्ती डाल करके उसके ढक्कन में छेद करके एक बत्ती डाली जाती थी, उसको जलाते थे। लालटेन या बल्ब की पीली रोशनी में होमवर्क किया है और दिन के उजाले में चादर के अंदर बैठ करके नॉवेल पढ़े हैं। हम वो पीढ़ी के लोग हैं जिन्होंने अपनों के लिए अपने जज्बात खतों में आदान प्रदान किए हैं और उन खतों के पहुंचने और जवाब के वापस आने में महीनों का अंतर इंतजार किया है। जो महीने लगते थे उसका आठ दिन पहुंचने में लगते थे, फिर वो अपना लेटर लिखते थे अपना जवाब, फिर उसे पोस्ट करते थे, तब जाकर के कहीं वो आता था। हम उसी आखिरी पीढ़ी के लोग हैं जिन्होंने कूलर, ए सी और हीटर के बिना बचपन गुजारा है और बिजली के बिना भी गुजारा है। हम वो आखिरी लोग हैं जो अक्सर अपने छोटे बालों में सरसों का ज़्यादा तेल लगाकर स्कूल और शादियों में जाया करते थे। हम वो आखिरी पीढ़ी के लोग हैं जिन्होंने स्याही वाली दवात या पेन से कापी, किताबें, कपड़े और हाथ काले नीले किए हैं। तख्ती पर सेंटे की कलम से लिखा है, तख्ती धोई है, फिर तख्ती पे सेल की कालिक या डिबिया यानी चिराग के ऊपर की कालिक को इकट्ठा करके या सेल तोड़ करके, जो ड्राई सेल होते हैं उसे तोड़ करके फिर उसकी कालिक निकाल करके पट्टी को पोत करके सुखाया है और एक घोटा, कांच का एक रिंग चूड़ी टाइप का होता था, उसे लेकर के घोटा है पट्टी को, तख्ती को, पट्टी बोलते थे, तख्ती भी बोलते थे उसको, घोटा है, लकड़ी की बनती थी जिस पर लिखा जाता था, खड़िया मिट्टी की, उसे बुद्धिका बोलते थे उसे, खड़िया मिट्टी का बना करके सरकंडे यानी कि सेंटे की कलम से लिखते थे। हम वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने टीचर से मार खाई है और घर में शिकायत करने पर फिर मार खाई है। हम वो आखिरी लोग हैं जो मोहल्ले में बुजुर्गों को दूर से देखकर नुक्कड़ से भागकर घर में जाया करते थे और समाज के बड़े बूढ़ों की इज्जत करने की हद तक किया करते थे।
हम वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने अपने स्कूल में सफ़ेद कैनवास सूज खड़िया का पेस्ट लगा करके चमकाया है। हम वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने गोदरेज शॉप की गोल्ड डिबिया में साबुन लगाकर शेप बनाई है, जिन्होंने गुड़ की चाय पी है। काफ़ी समय तक सुबह काला या लाल दंतमंजन और सफ़ेद टूथपेस्ट इस्तेमाल किया है और कभी तो नमक से या लकड़ी से कोयले लकड़ी के कोयले से दांत साफ किए हैं। हम निश्चित ही वो लोग हैं जिन्होंने चांदनी रातों में रेडियो पर बी बी सी की खबरें, Vividh Bharati, All India Radio, Binaca Geetmala, Hawa Mahal जैसे प्रोग्राम पूरी शिद्दत से सुने हैं। हम वो आखिरी लोग हैं जब हम शाम होते ही छत पर पानी का छिड़काव किया करते थे, उसके बाद सफ़ेद चादर बिछाकर सोते थे। एक स्टैंड वाला पंखा सबको हवा। सुबह सूरज निकलने के बाद भी ढीठ बने सोते रहते थे। <laughs> वो सब दौर बीत गया, चादरें अब नहीं बिछा करती। डब्बों जैसे कमरों में कूलर ए सी के सामने रात होती है, <coughs> दिन गुजरते हैं। हम वो आखिरी पीढ़ी के लोग हैं जिन्होंने वो खूबसूरत रिश्ते और उनकी मिठास बांटने वाले लोग देखे हैं जो लगातार कम होते चले गए। अब तो लोग जितना पढ़ लिख रहे हैं उतना ही खुदगर्जी, बेमरोवती, अनिश्चितता, अकेलेपन और निराशा के में खोते जा रहे हैं। और हम वो खुशनसीब लोग हैं जिन्होंने रिश्तों की मिठास महसूस की है। और हम इस दुनिया के वो लोग भी हैं जिन्होंने एक ऐसा अविश्वसनीय सा लगने लगने वाला नज़ारा देखा है। <clears throat> आज के इस कोरोना काल में पारिवारिक रिश्तेदारों, बहुत से पति पत्नी, बाप बेटा, भाई बहन आदि को एक दूसरे को छूने से डरते हुए भी देखा है। पारिवारिक रिश्तेदारों की तो बात ही क्या करें, खुद आदमी को अपने हाथों से, अपने ही हाथ से अपनी ही नाक पर मुंह को नाक और मुंह को छूने से डरते हुए भी देखा है। अर्थी को बिना चार कंधों के शमशान घाट पर जाते हुए देखा है। पार्थिव शरीर को दूर से ही अग्नि दाग लगाते हुए देखा है। दोस्तों, हम वो लोग हैं जिन्होंने इतने बदलाव देखे हैं, शायद इतने बदलाव किसी भी पीढ़ी को देखने को नहीं मिलेंगे।
हम आज के भारत की एकमात्र वह पीढ़ी हैं जिसने अपने माँ बाप की बात भी मानी है और बच्चों की भी मान रहे हैं। शादी में बफेट खाने में वो आनंद नहीं जो पंगत में आता था। जैसे सब्जी देने वाले को गाइड करना, हिला के दे, तरी तरी देना, उंगलियों के इशारे से लड्डू और गुलाब जामुन काजू कतली लेना, पूड़ी छांट छांट के और गरम गरम लेना, पीछे वाली पंगत में झांक के देखना क्या क्या आ गया है अपने इधर का और क्या बाकी है, जो बाकी है उसके लिए आवाज़ लगाना, पास वाले रिश्तेदार की पत्तल में ज़बरदस्ती पूड़ी रखवाना, रायते वाले को दूर से आता देखकर फटाफट रायते को रायते का जो दोना है उसे पी जाना या दही का दोना है उसे पी जाना, पहले वाली पंगत कितनी देर में उठेगी इसके हिसाब से बैठने की पोजीशन बनाना और आखिर में पानी वाले को खोजना। एक बात बोलूं, इनकार मत करना दोस्तों, इस वीडियो को अपने उन उन सभी को शेयर कीजिए जिन्हें आप प्यार करते हैं, जो आपके बुजुर्ग हैं, तथा वह अपने बचपन को इस वीडियो के माध्यम से जी सकेंगे। ऐसा मेरा विश्वास है कि वो जी सकेंगे। उसको उसका बचपन जरूर याद आएगा, वो आपकी वजह से अपने बचपन में चला जाएगा, चाहे कुछ देर के लिए ही सही। और ये आपकी तरफ से उनको, बुजुर्गों को या उसको सबसे अच्छा गिफ्ट होगा। दोस्तों, मेरी आपसे यही आशा है कि आप ऐसा करेंगे। किसी बुजुर्ग ने यह लेखन मुझे भेजा, आपके लिए मैं वीडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप ये वीडियो शेयर कीजिए। जो बुजुर्ग नहीं पढ़ पाते होंगे या जिनको पढ़ाने के लिए आज की भाग दौड़ में कौन सुना पाएगा उन्हें पढ़ करके, तो जो नहीं पढ़ पाते होंगे वो वीडियो पे इस वीडियो को चला करके उन्हें दे दीजिए, वो सुन लेंगे, बहुत खुश होंगे। दोस्तों, वो आपके बुजुर्ग हो सकते हैं, आपके माता पिता हो सकते हैं, आपके दादा दादी हो सकते हैं। बहुत अच्छा लगेगा, रियली you know, बहुत अच्छा लगेगा। धन्यवाद दोस्तों, आप शेयर करेंगे ऐसा मैं मानता हूं। ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो इसे लाइक भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे, क्योंकि इस तरह की वीडियो मैं आपको देता रहूंगा। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।